Hello guys, saving fund channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं SBI Mutual Fund के एक ऐसे प्लान्स के बारे में जिसके अंदर हर महीने सिर्फ एक हजार रुपये Investment करके मात्र तीन साल के बाद आप पैंतालीस लाख रुपए का एक बड़ा फंड बना सकते हैं। दोस्तों हमारे चैनल पर काफी सारे लोगों का एक कॉमन कमेंट आता है कि सर एसबीआई का कोई ऐसा शॉर्ट टर्म प्लान बताएं जिसमें पांच साल से कम टाइम पीरियड में एक बड़ा फंड बन जाए। तो दोस्तों आज का वीडियो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों एक उम्र के बाद हर किसी व्यक्ति की अलग अलग जरूरतें होती है। जैसे मान लीजिए बच्चों की एजुकेशन के लिए एक फंड बनाना है, उनकी शादी के लिए पैसे इकट्ठा करना है, या फिर किसी को खुद की रिटायरमेंट प्लानिंग करनी है। तो बिल्कुल दोस्तों इस वीडियो में एसबीआई के जबरदस्त प्लान में अगर आप मंथली एक हजार रुपये भी Investment करते हैं तो उससे आप पैंतालीस लाख रुपए का एक बड़ा फंड इजीली बना सकते हैं। और दोस्तों ये कोई मजाक नहीं है, सारा कुछ प्रूफ के साथ डिटेल में इस वीडियो में दिखाने वाला हूं कि Mutual fund में कंपाउंडिंग का पावर कैसे काम करता है और कम पैसों से भी एक बड़ा फंड कैसे बन जाता है। तो वीडियो लास्ट तक आप थोड़ा ध्यान से देखिएगा और आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को अभी से एक लाइक कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों जैसा कि आपको पता है एसबीआई देश की एक सरकारी कंपनी है जो कि नंबर वन बैंक होने के साथ साथ नंबर एक Mutual fund एएमसी कंपनी है जो कि करीब 11 लाख करोड़ रुपए का फंड मैनेज करती है। तो वैसे तो यहाँ पर दोस्तों एसबीआई की बहुत सारी स्कीम्स हैं, बट आज की वीडियो में हमने जबरदस्त SBI magnum mid cap fund जो कि डायरेक्ट ग्रोथ प्लान है उसको सिलेक्ट किया है। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले इस फंड की जो बेसिक डिटेल है वो देख लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर डिटेल में हम कैलकुलेशन करेंगे अलग अलग टाइम पीरियड और अमाउंट के साथ में। तो सबसे पहले दोस्तों इस फंड के अगर हम एनएवी प्राइस की बात करें तो वो यहाँ पर करीब दो सौ बासठ रुपए की है। दोस्तों एनएवी किसी भी Mutual fund की यूनिट प्राइस को बोला जाता है, यानी कि जिस समय आप पैसा Investment करेंगे और उस टाइम जो भी एनएवी का प्राइस होगा उसके बेस पर आपको यूनिट अलॉट की जाएगी। सबसे खास यहाँ पर दोस्तों इस फंड के रिटर्न्स की बात करें तो लास्ट वन ईयर में इस फंड ने यहाँ पर 34 परसेंट के रिटर्न दिया है। पिछले तीन साल में 20 परसेंट से ज्यादा के रिटर्न दिए हैं, जबकि लास्ट फाइव ईयर की बात करें तो 28 परसेंट से ज्यादा के रिटर्न दिए हैं। यानी कि दोस्तों अगर हम ऑल टाइम रिटर्न की बात करें तो वो यहाँ पर 21 परसेंट का जबरदस्त रिटर्न दिया है। यानी ये फंड 2013 में लॉन्च हुआ था, तो 2013 से लेकर 2024 तक इन ग्यारह सालों में एवरेज 21 परसेंट से ज्यादा के रिटर्न दिए हैं, वो भी हर साल कंपाउंड करके। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों फंड कितना शानदार परफॉर्म कर रहा है। अगर हम दोस्तों इस फंड के एयूएम की बात करें तो ये बाईस हजार तीन सौ अड़तीस करोड़ रुपए का है, यानी इतने पैसे लोगों ने इस फंड में Investment किए हैं। फंड का दोस्तों एक्सपेंस रेशियो 0.77 परसेंट का है। एक्सपेंस रेशियो दोस्तों एक फीस होती है जो आपके पैसों को मैनेज करने के लिए Mutual fund एएमसी आपसे चार्ज करती है। दोस्तों SBI magnum mid cap fund के अंदर आप मिनिमम पांच सौ रुपए की एसआईपी कर सकते हैं, जबकि मैक्सिमम की यहाँ पर कोई भी लिमिट नहीं है। वहीं अगर आप लमसम करना चाहे वन टाइम तो आप पांच हजार रुपये मिनिमम Investment कर सकते हैं, जबकि मैक्सिमम की यहाँ पर कोई भी लिमिट नहीं है। आप चाहें जितना मैक्सिमम पैसा Investment कर सकते हैं एसआईपी या लमसम के थ्रू। इस फंड में दोस्तों Investment किया गया पैसा आप कभी भी विड्रॉल कर सकते हैं।
लेकिन अगर आप एक साल से पहले विड्रॉल करते हैं तो आपको टोटल अमाउंट का एक परसेंट एग्जिट लोड चार्ज देना होगा, साथ ही बीस परसेंट का short term capital gain tax भी देना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप कोशिश करें कि एक साल के बाद ही आप अपना पैसा रिडीम कराएं, जिससे आपका बीस percent tax plus exit load charge बिल्कुल नहीं लगेगा। वहीं long term capital gain tax की बात करें तो वो साढ़े बारह परसेंट लगता है। चलिए अब यहाँ पर दोस्तों एक जबरदस्त कंसेप्ट देख लेते हैं जिससे आप कम पैसा Investment करके भी एक बड़ा फंड इजीली बना सकते हैं। तो जैसा कि आपको पता है हमारे देश में दोस्तों जो इन्फ्लेशन रेट है वो छह से लेकर सात परसेंट ईयरली बढ़ रही है, यानी महंगाई लगातार बढ़ रही है, जिससे पैसों की जो वैल्यू है वो घटती जा रही है। तो यहाँ पर आप जो भी Investment करते हैं उसके अंदर अगर आप एडिशनल Investment यानी कि स्टेप अप ऐसा भी करते हैं, हर साल एस I P के अमाउंट को दस परसेंट से आप बढ़ाते हैं तो आने वाले टाइम में दोस्तों इन्फ्लेशन को आप बीट कर पाएंगे और एक बड़ा फंड भी इजीली बना लेंगे। तो जैसे मान लीजिए आप इस प्लान में एक हज़ार रुपये की मंथली एस I P करते हैं तो आपको पहले साल एक हज़ार रुपये, दूसरे साल दस परसेंट ऐड करके मंथली ग्यारह सौ रुपये, तीसरे साल और दस परसेंट स्टेप अप करके बारह सौ दस रुपये, यानी दोस्तों हर साल एस I P के अमाउंट को आपको दस परसेंट से बढ़ाकर है जो Investment करनी है। चलिए इसको थोड़ा डिटेल में कैलकुलेशन करके देखते हैं। तो जैसा कि इस फंड के ऑल टाइम रिटर्न 21% के हैं, बट हम फ्यूचर के लिए 20% का रिटर्न एक्सपेक्ट करते हैं और आप एक हज़ार रुपये की एस I P शुरू करते हैं तीन साल के लिए, तो ऑप्शन वन में दोस्तों नॉर्मल एस I P के थ्रू तीन साल में टोटल आपका छत्तीस हज़ार रुपये Investment होगा, लेकिन बीस परसेंट रिटर्न के हिसाब से उसकी जो वैल्यू बनेगी वो उनचास हज़ार छः सौ एक रुपये की। वहीं अगर हम ऑप्शन टू की बात करें तो इसमें आपको एक हज़ार रुपये की मंथली एस I P करनी है, साथ ही आपको दस परसेंट का जो स्टेप अप करना है और ये आप तीन साल तक करते हैं तो टोटल आपका उनचालीस हज़ार सात सौ बीस रुपये Investment होगा, जिस पर बीस परसेंट रिटर्न के हिसाब से चौवन हज़ार तिरालीस रुपये की वैल्यू बन जाएगी। ऑप्शन वन में बन रही है उनचास हज़ार छः सौ एक रुपये, जबकि ऑप्शन टू में चौवन हज़ार तिरालीस रुपये। अब यहाँ से दोस्तों पैंतालीस लाख रुपए का फंड कैसे बनेगा, तो इसके लिए आपको थर्ड ऑप्शन को फॉलो करना होगा। तो देखिए दोस्तों किसी भी स्कीम में Investment करने पर आप भले ही पैसा कम Investment करें, बट टाइम आपको वहां पर ज़्यादा देना पड़ता है, क्योंकि अगर आप बैंक एफडी करवाते हैं तो वहां पर पैसा डबल होने में कम से कम दस साल का टाइम लगता है। तो पैसों से ज़्यादा अगर आप टाइम को देते हैं तो एक बड़ा फंड इजीली बना सकते हैं। तो अगर आप दोस्तों एक हज़ार रुपये के ऐसे भी करते हैं प्लस हर साल दस परसेंट स्टेप अप करते हैं और इसको कंटिन्यू आने वाले बीस साल तक करते हैं, जिस पर आपको उन्नीस परसेंट का भी रिटर्न मिल जाता है, तो बीस सालों में टोटल आपका Investment होगा छह लाख सत्ताईस हज़ार तीन सौ रुपये, जिसकी जो फाइनल वैल्यू बनेगी वो पैंतालीस लाख सैंतालीस हज़ार दो सौ सतहत्तर रुपये। वहीं एक हज़ार की जगह अगर आप दो हज़ार रुपये की स्टेप अप ऐसा भी करते हैं आने वाले बीस साल तक, तो उन्नीस परसेंट रिटर्न के हिसाब से उसकी जो वैल्यू बनेगी वो नब्बे लाख बयासी हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये की।
जबकि तीन हज़ार रुपये की स्टेप अप SIP करते हैं दस परसेंट इंक्रीमेंट के साथ, तो उसकी जो वैल्यू बन जाएगी बीस साल बाद तीन हज़ार मंथली की, वो एक करोड़ छत्तीस लाख तेईस हज़ार आठ सौ बत्तीस रुपए की। अब जैसे कि आपने वीडियो के थंबनेल पर देखा, अगर आप मंथली पांच हजार रुपए के SIP करते हैं, दस परसेंट स्टेप अप करते हैं हर साल, तो बीस साल के टाइम पीरियड में उन्नीस परसेंट रिटर्न के हिसाब से दो करोड़ सत्ताईस लाख छह हजार तीन सौ छियासी रुपये हो सकती है। यानी यहाँ पर दोस्तों अगर आपका टारगेट पचास लाख रुपए फंड बनाने का है तो पांच हजार रुपये की मंथली SIP तेरह साल तक दस परसेंट स्टेप अप के साथ करने पर उन्नीस परसेंट रिटर्न के हिसाब से पचास लाख तिरालीस हजार छह सौ सत्तर रुपये की वैल्यू बन सकती है सिर्फ तेरह साल के अंदर। वैसे पाँच हज़ार की स्टेप अप SIP दोस्तों तीन साल तक करने पर दो लाख छियासठ हज़ार का फंड बन जाएगा। अब यहाँ पर तीन साल में दो लाख छियासठ हज़ार का जो फंड बनेगा, जिसको आप तीन साल के बाद इस दो लाख छियासठ हज़ार को लमसम करके छोड़ देते हैं आने वाले इक्कीस साल के लिए, तो उससे आप एक करोड़ दो लाख पैंसठ हज़ार रुपये का एक बड़ा फंड इजीली बना सकते हैं। देखिए दोस्तों, अब आप में से काफ़ी सारे लोग गलत कमेंट करेंगे कि आपने स्टार्टिंग में सिर्फ तीन साल का बोला था। तो देखिए दोस्तों, तीन साल में जितना आपको Investment करना है ज़्यादा से ज़्यादा आप Investment करिए, और तीन साल में जितना भी आपके पास फंड बनता है उसको आप लमसम में Investment करके छोड़ देते हैं आने वाले दस साल पंद्रह साल के लिए। यानी कि आपको तीन साल के बाद कोई भी Investment नहीं करना है। तीन साल में जितना भी किया है उसको लमसम करके छोड़ देते हैं, आप भूल जाते हैं आने वाले दस साल पंद्रह साल के लिए, तो आप फ्यूचर के लिए एक बड़ा कॉर्पस ईजिली बना सकते हैं। हमने यहाँ पर दोस्तों जो रिटर्न्स लिए हैं वो इस फंड ने जो पास्ट में परफॉर्म किए हैं उसके बेस पर लिए हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि आने वाले टाइम में ये रिटर्न्स आपको फिक्स मिलेंगे, क्योंकि दोस्तों Mutual fund का पैसा स्टॉक मार्केट के अंदर Investment होता है, और जैसा कि आपको पता है कि स्टॉक मार्केट में छोटे मोटे करेक्शन आते रहते हैं शॉर्ट टर्म के अंदर, लेकिन अगर वही पैसा आप लॉन्ग टर्म तक Investment करते हैं, भले ही कम पैसा करें बट लॉन्ग टर्म में वो कम पैसा भी कंपाउंडिंग इंटरेस्ट के जरिए वो एक बड़ा फंड इजीली बन जाता है। तो अगर आप दोस्तों SBI के किसी Mutual fund प्लान के अंदर कम पैसा Investment करके एक बड़ा फंड बनाने का प्लान कर रहे हैं तो दोस्तों इस फंड को आप कंसिडर कर सकते हैं। बट देखिए ये फंड पर्सनली मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं है, फंड ने पास्ट में काफ़ी बढ़िया परफॉर्म किया है, इसलिए मैंने जस्ट एक रिव्यू किया है। तो अगर आप एक बिगिनर्स हैं तो सबसे पहले एक फाइनेंशियल एक्सपर्ट से एडवाइस लें, देन उसके बाद ही अपना पैसा Investment करें। ये सिर्फ दोस्तों एक कंसेप्ट है जो शॉर्ट टर्म Investment से एक बड़ी वेल्थ बना सकता है। वीडियो ओनली एजुकेशनल पर्पज के लिए है, तो आप रिसर्च करने के बाद ही Investment करें। अब Investment करने के लिए दोस्तों फ्री में अगर आप अपना DMAT ACCOUNT ओपन करना चाहते हैं तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जिस पर क्लिक करके दोस्तों फ्री में आप DMAT ACCOUNT ओपन कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक जरूर करें। साथ ही यहाँ पर Saving, Investment और इंश्योरेंस के रिगार्डिंग लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thanks for watching.